एक ट्रबल आर्टिस्ट को, रियल वर्ल्ड में एक एंजल मिली, वो ट्रैप्ट थी तो उसे वो बचा लेता है, इसके बाद उसके एक ग्रीड की वज़े से सब कुछ कॉम्प्लिकेट हो गया हलो फ्रेंट्स, आज मैं आपको पैशन बले, यह 2010 की एक रोमैंटिक फैंटेसी, हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इससे लाइक कर दीजेगा अब भी नागिज दरीके, एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है, मुवी स्टार्ट होती है, और हमारा मेन गैरेक्टर, जिसका नाम है नेट, यह हमसे इंट्रोडियोस होता है प्लेयर है, जब वो यंग था, बहुत ही फेमस हुआ करता था, पर उसकी हालत अब बहुत खराब है इसके बाद स्टीट में एक आदमी उसे मार कर, गाड़े में डाल कर एक जगा पर लेकर जा रहा था नेट समझ गया, यह उसे मार डालने वाला है सुमसान जगा पर यह भोज़े, उसे मारने वाला था, तब यह उस आदमी को बूलिया लग की शायद उस आदमी के कोई और दुश्मन थे, नेट की जान बच जाती है वो आदमी डेट बॉड़ी के पास आये, उससे कुछ लिया और यहाँ से चले गए नेट टाउन से बहुत ही दूर था, तो उसे वैसे ही जलते जलते जाना पड़ता है फिर उसकी नजर एक सरकस पर पड़ी, यहाँ पर एक पफोर्मर से वो फोन के लिए पूछता है उसके ट्रेलर तक वो पहुच जाता है, लिली गुस्से में उससे कहती है, तो उन्हें पैसे पेक किये थे, और शोग खतम हो चुका है अगर फिर से आये, तो मेरे आदमी तुम्हें बहुत मारेंगे नेट कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो, मैं इसी टाउं में ट्रंपेट बजा रहा था, अब मैं अपना रस्ता भूल चुका हूँ प्लीज मुझे एक ड्रिंक ओफर करो, ड्रिंक के बाद मैं चला जाओंगा लिली भी इसके लिए मान जाती है, नेट को अपना नसीब बहुत अच्छा लगा, कि एक घंडे पहले हो मरने वाला था, और अब एक एंजल के साथ है वो उसे पुछता है, क्या कभी तुम अमेरिका गई हो, या एक्च्छल मैं मैं मैंक्सिगो में है, वो कहती कि मैं जाना चाहती हूँ लिली की इंगलिज बहुत ही अच्छी थी, जो उसने मूवी देख देख कर सीकी है, अपनी वींग्स की वज़े से उसे तकलिफ हो रही थी नेट कहता है, इसे उतारने में मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ, वो कहती कि मैंने कोशिश की है, लिली ने कहा, अब तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए नेट जाते जाते कहता है अगर तुम्हें यहाँ से भागने में किसी help की जरूरत हो तुम्हें तुम्हें कर सकता हो लिली इसके लिए मना कर देती है जब वो बाहर आया तो खिड़की से लिली की wings देखता है वो अब अपने wings निकालने की कोशिश कर रही थी ये कोई costume नहीं तो उसके actual wings है वो रियारिटी में एक angel है लिली ने नेट को अपने टेलर में आने दिया इसके बीचे एक reason था अपने young age में नेट बहुत ही famous ट्रंकेट प्लेयर था और उसके गाने वो अभी भी सुनती है बाहर आने के बाद कुछ लोग नेट को घेर लेते ये लिली का boss था वो उसे कहता है तुम लिली को मुझसे क्यों चुराना चाहते हो मैं उसे तुमारे जैसे लोगों से ही बचाता आ रहा हूँ वो एक जगा पर dustbin में पड़ी हुई थी मैंने उसे life दी है वो नेट पर बहुत गुसा हो गया उसे मारने वाला था तभी लिली काड़ी लेकर टेंड में घुसा देती है जल्दी से उसने नेट को बचा लिया ये दोनों दूर आकर गया स्टेशन पर हैंग आउट कर रहे थे नेट अपने फ्रेंड को कॉल लगाता है अभी अभी उस पर जो हमला हुआ था एक गैंक्स्टर ने करवा हुआ था इसके पीछे का रिजन ये है कि वो उसके वाइफ के साथ intimate हुआ है अभ नेट अपने फ्रेंड को कहता है कि उस गैंक्स्टर के साथ मेरिक में एक मेटिंग फिक्स करो उसकी फ्रेंड कहती है कि तुम में मार डालेगा ये फोन चलते चलते नेट लिली को देख रहा था जो उड़ने का ट्राय कर रही थी थोड़ा सा आसमान में वो फ्लोट भी करने लग गई थी उसे देखता है रहे गया उसके पास आता है वो कहती है इस विंग्स के लिए मैं जरा बड़ी हूँ अगर राइट विंग हो तो थोटी फार फ्लोट कर सकती है नेट एक्साइटेड होकर उसके पिक्चर्स लेता है गाड़ी में लिली नेट से पूछती है कि हुआ क्या था नेट ने का इमें गैंस्टर की वाइफ के साथ इंटिमेट हुआ था इसलिए मुझे मारने के लिए उसने गुंडे को भीजा हुआ था लिली पूछती है क्या तुम उससे प्यार करते थे नेट कहता है कि नहीं थोड़ा भी नहीं लिली को यह बहुत ही साइड लगा नेट भी कहता है तुम इतनी ब्यूटिफुल हो तुमारे भी बहुत सारे लवर्स होंगे इसके बाद यह दोनों एक मॉटेल में आके लिली यहाँ के बैलकनी से ओशन को स्मेल कर सकती थी उसने अब तक सी देखा नहीं नेट कहता है सी बहुत ही ब्यूटिफुल होता है एक दिन में तुमें लेकर जाओंगा लिली के विंग हर्ड कर रहे थे तो उसने अपना जैकेट निकाल लिया अपने विंग्स ओपन करती है नेट अभी भी बहुत ही सप्राइस था वो कहता है कि कभी भी ओल्ड नहीं हो सकता वो हमेशा विंग्स को देखकर सप्राइस रहेगा लिली को यह सुनकर बुरा लग गया उसे लगता है कि वो बहुत ही अजीब है इस वर्ल में बिलॉग नहीं करती उसे सब की तरह नॉर्मल होना था नेट उसे बाद में सौरी कहता है जब सुबा होई तो वहाँ से गायब हो गई थी नेट उठने के बाद उसे कहीं भी ढोड़नी पाता बहुत ही डिस्टरब हो गया बाहर आया तो एक आदमीन उसे कहा क्यों तुमारा ट्रक लेकर चली गई जाने से पहले उसने कॉल भी लगाया था नेट फोन बूत के बाद जाता है नोट पैड पर उसने पेंसिल से स्क्रैच किया उसे एक एड्रिस मिला यह डॉक्टर का एड्रिस था जल्दी से वहाँ पर वो पहुच जाता है लीली इस डॉक्टर के बास अपने विंग्स को निकालने के लिए आई हुई थी नेट ने जाकर इसे रोक लिया वो लीली को समझाता है तुम अमेजिंग हो डॉक्टर कहते हैं कि नॉर्मल नहीं नेट कहता है नॉर्मल होने से क्या प्राइज मिल जाता है लीली जैसी है वो बहुत ही ब्यूटिफुल है लीली को भी फर्स टाइम किसे ने एक्सेप्ट किया तुसे बहुत अच्छा लगा नेट ने डॉक्टर को धम की दी अगर इसके बारे में उसने किसी को भी बताया तुसे मार डालेगा अपनी सिटी में आकर नेट फिर से अपने फ्रेंड को कौल लगाता है उसकी फ्रेंड बुच्छती है तुम्हारे बास ऐसा क्या है जो गैंस्टर के साथ तुम डील करने वाले हो नेट लीली के बारे में उससे बताता है उसकी फ्रेंड ने का कि वो लीली को बरबात कर देगा नेट कहता है मैं ऐसा कुछ भी होने नहीं दूँगा मैं भी हमेशा उसके साथ ही रहूँगा मैं सिर्फ उसके future का एक part उसे दे रहा हूँ नेट लिली को बेज देने वाला है पर फिर भी कुछ कट हमेशा रखेगा उसे protect करता रहेगा नेट की friend ने पूचा लिली में ऐसा क्या है जो उसमें सब लोग interested होंगे इसके बार directly gangster को उसने photos विगरा दिखाए वो reality में तो इस पर बिलिव नहीं करता पर कोई भी chance भी लेना नहीं चाहता क्योंकि बहुत ही बड़ी opportunity है या इंस्टर ने कहा कि अगर मैंने तुम्हीं यही मार डाला तो मुझे उसके पास जाकर पाने में कोई भी रोक नहीं सकता नेट कहता है मुझे पता नहीं कि वो कहा है अगर थोड़ी दिर में मैंने मेरे friend को call नहीं किया तो लिली हमेशा के लिए गायब हो जाएगी गैंक्स्टर नेट को मारना जाता था पर उसके जान के बदले में वो लिली को दे देता है लिली जो भी अर्निंग करेगी इसके थोड़े से परसे नेट हमेशा लेता रहेगा गैंक्स्टर ने का यह सब तो ठीक है पर रियालिटी में मुझे उसे देखना पड़ेगा यह फिर एक कंसर्ट की जगा मीटिंग फिक्स करते है अगले दिन एक रिमोट से जगा पर आकर लिली और नेट यह दोना हैंगाउट कर रहे थे लिली पूछती है तुम तो बहुत ही फेमस थे तो अब हुआ क्या वो कहता है तब मुझे पूरी आदत पढ़ गए ड्रग्स वेगिरा इस वज़े सो बरबाद हो गया था गैंग्स्टर कंसर्ट पर पहुचा उसके पास एक लड़की आए और बाइनेकुलर देखकर चली गए एक ओपन कंसर्ट था तो दूर से वो लिली को और नेट को देख सकता है नेट कोई भी चीज रिस्क नहीं करना चाता वो लिली के विंग्स को देखना चाता था तो लिली ने भी ओपन कर दिये गैंग्स्टर भी देखकर सप्राइज हो जाता है उसने अपने आदमी को गा जा और नेट को मार डालो, उस लड़की वो मेरे पास लेकर आओ, नेट और लिली दूर थे, तो जल्दी से वहाँ से चले जाते हैं, अब गैंस्टर के पास कोई भी आप्शन नहीं, उसे नेट के साथ डील करने ही पड़ेगी, रात में लिली और नेट ये दोनों जब अपन लगा, वो नेट से बुछती है, क्या कभी तुमने शादी की थी, वो कहता है कि हाँ, मैं उसे सबसे जादा प्यार करता था, उसकी अपडेट हो चुकी है, लिली नेट से उसका ट्रमपेट सुनना जाती थी, नेट भी बहुत ही ब्यूटिफुल सी धुन बजाता है, लिली फरस किस था, इसके बाद यि दोनों इंटिमेट हो जाते हैं, नेट ने फिर लिली को अपने वाइफ के बारे में बताया, नेट ट्रुक्स करता था, उसकी वज़े से हि उसकी वाइफ भी ट्रुक्स करने लग गई, उसने अपने आखों के सामने उसकी डेत देखी थी, उस लिली को सब कुछ बता देता है, कि नेट उसे बेचना जाता था, हैपी ने का कि तुम बहुत यूनिक हो, सबसे ब्यूटिफुल, मैं तुमें केज में नहीं रख सकता, उसे अपने ले पाना जाता है, वो गहता है, तुम्हारा ओडियंस सिर्फ मैं ही रहूंगा, वो लिली स उसे कहता है कि मैं चाहता हूँ तुम अपनी मर्जी से मेरे साथ चलो लीली भी इसके लिए मान गई हैपी नेट को मारने वाला था पर लीली कहती है तुम दोनों की डील थी वही डील हम कंटिन्यू करेंगे लीली उसके साथ गई सिर्फ नेट को बचाने के लिए नेट बहु हुआ हुआ था काड़ी से उतर कर नेट लीली के पास पहुझ गया लीली हैपी के साथ मूवी देख रही थी नेट कहता है मेरे साथ चलो तुमसे बहुत प्यार करता हूँ यह जाओ जाओ लेकर जाओ पर उसके बहुत सारे लोग पीछे थे वह नेट को बाहर निकाल देते लीली हैपी को फिर से गया दिया कि जब तक मैं तुमारे साथ हूँ उसको कुछ भी होना नहीं चाहिए नेट को रात में लीली के ही सबने आते है वो बहुत रोता है उसे पैसों की जरूरत थी तो एक जगा पर ट्रंकेट बजाने का उसे कॉंट्रेक्ट मिला उसकी कुछ एडवांस में से उसने पहले ही ले लिये अगली दिन हैपी लीली को एक बहुत ही बड़े पार्टी में लेकर जा रहा है वो लीली से एता है मुझे जो ए नाम दिया गया है हैपी इस नाम को लेकर वो अपने फादर पर बहुत ही ज़्यादा अफसेट था उसकी लाइफ मे बचपन से लेकर आज तक कोई भी हैपीनेस नहीं था पर अब उसे सही लगता है वो लीली के साथ है तो बहुत ही हैपी है अब उसे नाम सूट करता है उसने लीली को एक ब्यूटिफुल से डायमंड का नेकलिस दिया ये दोनों पार्टी में आये इस पार्टी को देखकर लीली सप्राइस थी इसी पार्टी में नेट ट्रंपेट बजा रहा था हैबे की इंटर्व्यू लेने के लिए कुछ लोग थे तो जब वो बीजी हुआ तो नेट और लीली फिर से एक दूसरे के सामने आते है लीली उसे कुछ भी बात नहीं करती हैपी उसे लेकर चला जा था इस लड़की के हाद में कोकेन भी है उसे जबरदसी दे देती है एक्च्वल में जिस आदमी से नेट लीली को चुरा कर लेकर आया था यह सब उसी आदमी का प्लैन था वो उसे ओवरडोस करकर मार डाना जाता है उसे लगा तो था कि वो मर जाएगा अगर नेट वैसा ह रहता तो मर जाता पर उसे हेल्प करने के लिए उसकी फ्रेंड आगे वो उसके जान बचा लेती है इसके बाद लीली का पता निकाल कर वो हैपी के घर में घुश गया वो लीली से कहता है कि मेरी ही वज़े से तुम अभी आ हो उसे फिर से घर लेकर जाना चाहता था हैपी कि यह सब देखा और उसे मार डालता है उसे लीली बर शक हो गया उसे लगा कि लीली भी उसके साथ भाग जाने वाली थी वो गुचसे में लीली को बहुत मारता है ने क्लब में लिली को बॉक्स में रख कर उसको सब लोग को दिखाता है लिली एक मिराकल है उसे देखने के लिए बहुत सारे बैसे देने के लिए लोग रेडी थे नेक सिन में देते हैं कि नेट के पास उसका फ्रेंड आया हुआ था वो से गयता है कि पुलीस हैपी के कलब पर आज जाने वाले है उसकी एंजल पकड़ी जाएगी यहाँ नेट को पता चला कि हैपी लिली के साथ क्या कर रहा है वो गुस्सा हो गया अपनी फ्रेंड की मदद से उस कलब में पहुँच जाता है वो लिली के पास आया उसे इस तरीके से केज में देखकर उसके आग में आशो आ गए लिली भी उसे देखकर रो रही थी हैपी उसके पीछा आया उसने का कि इतनी ब्यूटिफुल है नेट उसे बहुत मारता है हैपी के लोग इनके पास पहुँचे उससे पहले उसने लिली को फ्री कर दिया भागते भागते ये टेरेस तक पहुच जाते है इनके पास अब कोई भी वे नहीं था नेट लिली से कहता है अब तुम्हें उड़ना पड़ेगा वो बहुत ही डर गई थी कहती है मैंने ये कभी भी किया नहीं है वो कर नहीं सकती नेट कहता है वींड पाउरफुल है हमारे पास हाइट है तुम्हें कर सकती हो टेरेस का दर्वाज तोड़ कर हैपी की आदमी पहुच चुके थे नेट लिली को किस करता उसने जम मार दिये लिली भी उसे बचाने के लिए जम मारती है उसे पकड़ती है और अब वो फ्लाइ कर रही थी हैपी ये सब देखती रह गया उसे फ्लाइ करते करते दूर लेकर चली गई अब हमारा इस मूवी का ट्विस्ट आता मूवी के फर्स में हमने देखा था कि नेट को मारने के लिए एक आदमी डेजर्ड में लेकर गया है ये दोनों जब उट रहे थे तो नेट ने फिर से उसी स्पोर्ट को देखा वहाँ पर उसकी लाश पड़ी हुई थी इसका मतलब है उसकी मूवी के फर्स में डेथ हो चुकी है जो भी हो रहा था ये उसका गोश्ट था अगर इस मूवी में हम नेट का कैरेक्टर देखे तो एक डीमन की तरह ही है लिले एक एंजल है एंजल और डीमन की लो स्टोरी बहुत ही फेमस माइथोलोजी है और ये ही इस मूवी के वर्ल्ड में इन्होंने क्रियेट की अब ये दोनों हमेशा एक साथ रहेंगे इसे के साथ आज का विडियो हम खतम करते है अगर आपका अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दबाना में मत भुलिएगा हम विडियो से मिलेंगे और एक निम्मों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये